हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो आज फिर मैं लेकर आई हूँ आपके लिए नई kitchen tips एंड आइडियाज़। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल लगे तो लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करती हैं। तो सबसे पहली टिप्स है मेरी इस तरीके से स्केच पेन को लेकर। तो फ्रेंड देखिए, स्केच पेन लेकर आती हैं बच्चों के लिए और वो काम भी करते हैं। तो कई बार क्या होता है, ऐसे काम करके ही इसका जो कवर होता है उसको ऐसे छोड़ देते हैं और ये स्केच पेन जो होते हैं बड़ी जल्दी से सूख जाते हैं। और इसकी वजह से क्या होता है कि हमारे ये बच्चों के जो महंगे महंगे स्केच पेन होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं, फिर दोबारा नए ख़रीद के लेकर आने पड़ते हैं। तो इसका एक परमानेंट मैं आपको एक टिप्स बता रही हूँ जिसकी वजह से ये जो है आपके स्केच पेन कहीं भी खोएंगे भी नहीं और सेफ भी रहेंगे। तो आपको लेनी है इस तरीके से चौड़ी वाली जो सेलो टेप होती है ना वो, और इसको क्या करना है, देखिए ऊपर जो कवर है ना इनको इकट्ठा करके इस तरीके से हमें इसके ऊपर लगा देना है, जैसे मैंने लगाया। और पीछे के साइड से भी अच्छे से इसको सेट कर देंगे। देखिए खींच के ना अच्छे से इसको सेट कर देना है। ये यहाँ पर इस तरीके से इसको मैंने चिपका दिया है सेलो टेप को। और अब देखिए क्या करेंगे हम, अब लेंगे हम सीज़र। तो यहाँ सीज़र से मैं साइड से काट दूंगी और इसके बाद जो ऊपर का बचा हुआ है ना थोड़ा सा सेलो टेप निकल रहा है उसको भी मैं कैंची से अलग कर दूंगी। तो ये इस तरीके से बन जाएगा। और देखिए इस तरीके से ये फिक्स हो गए फ्रेंड्स, इनके स्केच पेन के जो ना कवर है वो अच्छे से फिक्स हो गए हैं। तो आपके बच्चे इसमें से निकालेंगे और यूज़ करेंगे, वापस इसमें लगा देंगे। इनके कवर कहीं भी खोने वाले नहीं हैं और ये इस तरीके से अच्छे से सेट भी हो जाएंगे और साथ में सारे मिल भी जाएंगे। तो आइडिया अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट टिप में देखिए यहाँ पर लिए हैं मैंने कपड़े। तो जब हम कपड़े अपने धोते हैं, खासकर जब हाथ से धोते हैं, ब्रश से हम उन साफ़ करते हैं, तो ज़्यादातर क्या होता है कि जैसे हमारी जो ये बैंगल्स होती हैं ना नीचे ज़मीन पर लगती है, और जो स्टोन वाली महंगी महंगी बैंगल्स होती हैं वो तो नीचे से जाके ख़राब भी हो जाती है और इनके स्टोन वगैरह भी निकल जाते हैं। तो इसके लिए ही एक आइडिया मैं बता रही हूँ आपको। तो जब भी आप ऐसे अगर ब्रश से काम कर रहे हैं, कपड़े धो रहे हैं, तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, देखिए बार बार हम चूड़ियाँ तो निकाल कर रखेंगे नहीं कि निकाली और दोबारा पहन ली। तो ये चूड़ियाँ तो हम अगर पहन लेते हैं तो फिर कई दिनों तक पहने ही रहते हैं, इनको निकाल निकाल के काम तो किया जा नहीं सकता। तो इसके लिए ही देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको मैं एक आइडिया बता रही हूँ, उसको एक बार ज़रूर फॉलो करके देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। तो आपको क्या करना है फ्रेंड, यहाँ लेना है इस तरीके का रबड़ बैंड, जो ये बड़े वाला रबड़ बैंड होता है ना वो वाला, और इसको क्या करना है देखिए यहाँ पर चूड़ियों के आगे ना अच्छे से फिक्स कर लेना। देखिए यहाँ पे जैसे मैंने किया इस तरह के इसको फिक्स कर लेंगे यहाँ पर, और पीछे ना यहाँ लगा देंगे और टाइट ना, जैसे यहाँ पे पीछे के टाइट की साइड टाइट कर लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारी चूड़ियाँ बिल्कुल आगे नहीं आएगी। जैसे हम हाथ से जूना जब कपड़ों पे लगाते हैं तो हाथ से घिसना पड़ता है जूने को, तो ये चूड़ियाँ बिल्कुल भी आगे नहीं आएगी और ना ही आपकी कोई बैंगल्स वगैरह जो ज़मीन पे लगती हैं, कपड़ों पे लगती है, वो लगेगी भी नहीं। और इस तरीके से आपकी बैंगल्स बिल्कुल सेफ भी रहेगी और कई दिनों तक चलेगी भी, ना स्टोन ख़राब होंगे ना टूटेंगी। तो ये आइडिया अगर आपको अच्छा लगा हो थोड़ा सा भी आ, तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मैं और इसको कम कमेंट में बताना कैसा लगा ये आइडिया। तो नेक्स्ट आइडिया भी देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लिया है मैंने ये जो ये चश्मे और गॉगल्स आते हैं ना, उनके कवर होते हैं, तो इनका कपड़ा ना काफ़ी पतला होता है, ठीक होता है। देखिए ये इस तरीके का कपड़ा होता है काफ़ी, तो इसको मैं भी यूज़ करने वाली हूँ। इसको आप फेंके ना, और कैसे यूज़ करेंगे अभी मैं बताती हूँ आपको। तो फ्रेंड्स आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर है ना, इसको यूज़ करने के लिए आप लीजिए अपना सोप। तो ये देखिए आप सोप लीजिए और इसके अंदर इसको डाल दीजिए। अब इसको आप किस तरीके से यूज़ करेंगे, देखिए आप ये कपड़ा जो है काफ़ी सॉफ्ट होता है, तो आप इसको एज ए ब्रश की तरह अपनी बॉडी के ऊपर ब्रश की जैसे हमें चाहिए होता है उसकी तरह इसको यूज़ कर सकते हैं। या फिर जैसे वो कपड़े धोने वाली टिकिया होती है ना साबुन की, वो भी इसके अंदर डालकर आप कपड़ों के ऊपर जो है सॉफ्ट कपड़े होते हैं उनके लिए हमें ऐसे ब्रश की तरह इसको हम यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप एक बार इसको बनाकर यूज़ करके देखिएगा, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, आपके लिए सही रहेगा। और अगर आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। और नेक्स्ट टिप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर है मेरी ब्लाउज़ को लेकर। तो साड़ियाँ तो हम पहन लेते हैं और ब्लाउज़ हमारे ना ऐसे ही कई दिनों तक रखे रहते हैं, और ये रखे रहने की वजह से ना क्या होता है, जो हमारी महंगी महँगी साड़ियों के ब्लाउज़ होते हैं ना, उनके हुक में जो है जंग लग जाती है। तो आप क्या कीजिए, देखिए आप ले लीजिए मैचिंग का नेल पेंट। तो यहाँ पर रेड कलर की ये ब्लाउज़ है, तो इसके लिए मैंने रेड कलर का ही नेल पेंट लिया है। और ये जो हुक होते हैं ना, इनके ऊपर लगा देंगे हम नेल पेंट। इससे जो है हमारे ब्लाउज़ के हुक के अंदर जंग नहीं लगेगी और ना ही वो टूटेंगे, तो अच्छे से ये आ, सेट भी रहेंगे और ये दिखेंगे भी नहीं। जब आप मैचिंग के कलर की नेल पेंट लगा दोगे ना तो ये आपको दिखेंगे भी नहीं। और अगर जंग भी लग रही हो ना तो आप उसके ऊपर भी एक बार लगाकर इसको यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट टिप में देखिए, जब कभी हमारे बच्चे ऐसे फेविकोल का काम करते हैं, कॉपी को पेस्ट करना हो तो उसके लिए फेविकोल ही यूज़ करते हैं और फिंगर वगैरह यूज़ करते हैं, फेविकोल को लगाते हैं उंगली से। और इस तरीके से क्या होता है कि उनकी उंगली के ऊपर ना फेविकोल लग जाता है। देखिए यहाँ पर मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ, देखिए इस तरीके से फेविकोल लग जाता है। और यहाँ तो ये देखिए मैं आपको एग्जाम्पल के लिए दिखा रही हूँ, कई बार तो फेविकोल इतना ज़्यादा हाथों पे लग जाता है तो वो काला काला सा हो जाता है और अब हटता भी नहीं है। तो उसका ही मैं एक आपको यहाँ पर टिप बता रही हूँ। तो जब कभी आपके बच्चों के हाथों पे ऐसे फेविकोल लग जाए तो आपको क्या करना है, सिंपल कुछ नहीं, आपको जाना है kitchen में और kitchen में से लेकर आ जाना है ये नमक। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा दिखा रही हूँ एग्जाम्पल के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने थोड़ा सा ही फेविकोल लगाया था तो आपको ये छुड़ा कर दिखाती हूँ। देखिए कितनी अच्छे से ये निकल गया है, बिल्कुल जो सूखा हुआ फेविकोल है ना, बिल्कुल अगर हट नहीं रहा है तो एक इस बार टिप को यूज़ करके देखिए, सारा का सारा फेविकोल हटकर अलग हो जाएगा। और ये देखिए इसको छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स है ना वो दिखाई आपको दिखाती हूँ मैं हाथ में लेके। देखिए मैंने थोड़ा सा लगाया था तो इसलिए थोड़ा सा ये दिख नहीं रहा होगा। तो इस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं। अब नेक्स्ट टिप है मेरी बैंगल्स को लेकर। तो यहाँ पे लिए मैंने सीप वाली बैंगल्स, आपको सीप वाली नहीं लेनी, ना ही कांच वाली बैंगल्स लेनी है। तो आपको लेनी है इस तरीके की कोई पीतल की चूड़ियाँ हैं या फिर मेटल की चूड़ियाँ हैं, आप उसको यूज़ कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं एग्ज़ाम्पल के लिए आपको दिखा रही हूँ क्योंकि मेरे पास कोई मेटल की चूड़ी नहीं है, तो ये सीप वाली चूड़ियाँ ही मैं ले रही हूँ। तो इसका क्या करना है, हमें लेनी है सेलो टेप और यहाँ पर ना बैंगल्स को हमें एक दूसरे के साथ अच्छे से सेलो टेप से पेस्ट कर देना, चिपका देना है, जैसे मैं चिपका रही हूँ ना इस तरीके से। और इसका क्या बनाना है दिखाती हूँ मैं आपको। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बनाएंगे एक बैंगल्स का फ्लावर। तो कैसे बनाएंगे अब ये आपको मैं अभी चिपका कर दिखाती हूँ। एक के साथ एक इसको बनाते जाएंगे, चिपकाते जाएंगे बैंगल्स। तो आप छोटा भी बना सकते हो, बड़ा भी बना सकते हो, अपने kitchen के हिसाब से इसको बना लीजिए। तो ये देखिए ये बनकर इस तरीके से तैयार हो गया। आप ना सेलो टेप की जगह जो है इसको धागे से बांधोगे ना तो वो ज़्यादा यूज़फुल रहेगा। अब ये देखिए नीचे दिखाई नहीं दे रहा था तो इसलिए मैंने डार्क ये बॉक्स लिया है, आपको अच्छे से दिखाई दे। तो इस तरीके से आपको ये बना लेना है। अब इसका यूज़ क्या करेंगे हम kitchen में, ये कैसे यूज़ होगा? तो फ्रेंड्स कई बार क्या होता है कि हमारे पास है ना ऐसी जो ये स्टील का स्टैंड होता है, हम बाज़ार से ख़रीद के लाते हैं और ये टूट भी जाते हैं और कई बार हमारे पास होता भी नहीं है। और हमें जब गरम-गरम जैसे दूध होता है, गरम सब्जियां होती है, वो इस तरीके से ये स्टैंड के ऊपर रखनी होती है और रखते हैं और ताकि वो जल्दी से ठंडे हो जाए। और आप क्या कर सकते हो, इस स्टैंड की जगह आप इस तरीके से बैंगल्स की ऐसे स्टैंड बना लीजिए। देखिए मैं आपको बार-बार कह रही हूँ, आपको कांच की चूड़ियाँ जो है यूज़ नहीं करनी है, आपको मेटल्स की या पीतल की बैंगल्स का ही बनाना है इसको। और सेलो टेप की जगह आप इसके ऊपर धागे से इसको अच्छे से टाइटली बांधोगे ना तो बहुत अच्छा बन जाएगा। तो आप इसको इस तरीके से एज ए स्टैंड के लिए यूज़ कर सकते हो। तो आइडिया कैसा लगा है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा, बहुत ज़्यादा आपको ये यूज़फुल होने वाला, आपके पैसे भी बचेंगे और आपकी जो पुरानी बैंगल्स वगैरह हैं वो भी यूज़ हो जाएगी।
नेक्स्ट टिप भी फ्रेंड्स आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। तो यहाँ क्या करेंगे, हम लेंगे थोड़ी सी हल्दी और इस हल्दी के अंदर डालेंगे हम कोई भी एक्सपायर टेलकम पाउडर भी ले सकते हो और इस तरीके से इस टेलकम पाउडर को इसमें डालेंगे और अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको कैसे यूज़ करेंगे चलिए मैं अभी आपको बताती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि हमारी झाड़ू जो होती है हम वो गीली हो जाती है या फिर उसके ऊपर मीठा लग जाता है, चाहे वो सीख वाली झाड़ू हो या फिर ये फूल झाड़ू हो, तो जब इनके ऊपर मीठा लग जाता है या गीली हो जाती है तो इनके अंदर चींटियाँ बहुत जल्दी से आ जाती हैं और सारे घर में भी हो जाती हैं। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से जो ये सॉल्यूशन बनाया है ना हमने हल्दी और पाउडर का, इसको इस झाड़ू के अंदर खोल कर अच्छे से डाल देना है। दोनों झाड़ुओं में हम डाल देंगे अच्छे से और इसको डालने के बाद रात भर छोड़ देना है, क्योंकि फ्रेंड्स चींटियों को जो है पाउडर से और हल्दी से इरिटेशन होती है, वो बिल्कुल भी झाड़ू के पास नहीं आएंगी, ना ही हमारी झाड़ू के अंदर जाएंगी। तो फ्रेंड्स आइडिया अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.